हाथरस हादसे की जांच के लिए uttar pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने तीन सदस्यीय न्यायिक आयोग का गठन किया है। ये टीम दो महीने के अंदर अंदर अपनी जांच रिपोर्ट सरकार को सौंप देगी। इस टीम में इलाहाबाद हाईकोर्ट के रिटायर्ड जस्टिस बृजेश कुमार श्रीवास्तव की अध्यक्षता में गठित किया गया है। इसमें दो अन्य सदस्यों में से एक पूर्व IAS अधिकारी हेमंत राव है तो दूसरे पूर्व IPS अधिकारी भवेश कुमार सिंह है। ये टीम सरकार को पूरी घटना की रिपोर्ट सौंपेगी।
हाथरस की घटना हुए दो दिन बीत चुके हैं, लेकिन बाबा Narayan Sakar Hari कहाँ हैं ये किसी को मालूम नहीं है। इतना ही नहीं, घटना के दो दिन बीत जाने के बाद भी बाबा सामने नहीं आए, ना ही पीड़ित परिवारों से मिलने के लिए पहुंचे और ना ही पीड़ित परिवारों के लिए उनके लिए आ, जो है दो शब्द कहे। फिलहाल इस वक्त हम मैनपुरी में बाबा के मुख्य आश्रम के बाहर मौजूद हैं और ये बाबा का वो साम्राज्य है जो बाबा ने मैनपुरी में बनाया हुआ है। आप देखें, गोल्डन कलर का विशालकाय गेट और ऊंची ऊंची दीवारें हैं इस आश्रम की। इतना ही नहीं, बाबा को चंदा या फंडिंग देने वालों की भी कोई कमी नहीं है। आपको हम तस्वीरें दिखाएं तो यहाँ पर एक जो है बड़ी लंबी फहरिस्त लगी हुई है चंदा देने वालों की और उनके नाम, उनके एड्रेस और साथ में उन्होंने कितना पैसा जो है आश्रम को दिया है ये साफ-साफ लिखा है। कोई भी जो दान है या फिर कोई भी जो फंडिंग है वो दस हजार रुपये से नीचे नहीं है और ये फंडिंग लाखों रुपए में भी की गई है। फिलहाल ये जो लंबी फहरिस्त है तकरीबन दो सौ लोगों के यहाँ पर नाम लिखे हैं। आप ये देखें कि दो सौ लोगों के यहाँ पर नाम लिखे हुए हैं और करोड़ों रुपए का चंदा जो है वो बाबा को इन अपने अनुयायियों से, अपने सेवादारों से और अपने फॉलोअर्स से इसी तरह मिलता है। आप तस्वीरें देख रहे हैं, कहीं पर बीस हजार, कहीं इकतीस हजार, कहीं सत्तर हजार, कहीं दो लाख, कहीं एक लाख, कहीं ढाई लाख। तो इस तरह का जो है चंदा लगातार बाबा के आश्रम को मिल रहा है, यानी कि बाबा करोड़ों रुपए की कमाई कर रहे हैं। तो ये तस्वीर है बाबा के आश्रम के बाहर लगी उस फहरिस्त की जिसमें उनके जो फॉलोअर्स हैं या फिर उनके जो अनुयायी हैं या सेवादार हैं, उन्होंने बाबा को, को जो है ये चंदा दिया है। करोड़ों रुपए की करीब का ये चंदा है। किसी ने ढाई लाख दिया है, किसी ने दो, किसी ने डेढ़ और किसी ने पचास हजार। तो यानी कि यहाँ पर जो एंट्री है वो दस हजार से नीचे की तो है ही नहीं। तो आप इस बात से अंदाजा लगा सकते हैं कि बाबा एक धन कुबेर की तरह जो है धन के ढेर पर बैठे हुए हैं और वो जो पैसा है वो उन गरीब या उन मेहनती लोगों का है जो खून पसीना बहाकर अपना पैसा कमाते हैं, मेहनत करते हैं और बाबा उन्हें जो है अपने फॉलोअर बनाने के, अपना फॉलोअर बनाने के बाद उनसे इसी तरह से जो है चंदा लेता। तो फिलहाल तस्वीरें ये मैनपुरी आश्रम की है, बड़ी सी फहरिस्त, बड़ा सा यहाँ पर गेट और ऊंची ऊंची बड़ी दीवारें। आप दीवारों को भी देखेंगे और गेट को भी देखेंगे तो आश्रम के तो ऐसा लगेगा कि किसी जेल की दीवारें हैं, क्योंकि आमतौर पर जेल में भी जो है इतनी बड़ी ऊंची ऊंची दीवारें होती हैं, इसी तरह का ऊंचा गेट होता है और उसी तरह से यहाँ पर पूरा साम्राज्य बाबा ने अपना खड़ा किया हुआ है।
बड़े बड़े महल नुमा किले तो तैयार कर लिए गए हैं, लेकिन खुद बाबा इस वक्त है कहाँ, अभी तक ये लोकेशन ट्रेस नहीं हो पाई है। हमारे सहयोगी विशाल सिंह कासगंज से, कुमार सोनू मैनपुरी से जुड़ गए हैं। आ, कुमार, आपकी रिपोर्ट हमने देखी, अभी तक की पुलिस की जांच में क्या पता चला है, कहाँ हो सकता है बाबा, कहाँ कहाँ छापेमारी चल रही है?
प्रेम हो गया मकसूद।
देखिए, पुलिस जो है यहाँ पर पहुंची थी मैनपुरी आश्रम में और एसओजी की टीम थी, एडिशनल एसपी राहुल मिठास यहाँ पर साथ में थे टीम के और लीड कर रहे थे। अंदर गए, तकरीबन 15 से 20 पुलिस वाले थे और अंदर सवा घंटे तक टीम रही और उसके बाद बाहर निकल आई। बाहर निकली तो हमारी बात हुई तो उनका ये कहना था कि वो रूटीन, रूटीन अपनी जो जानकारी है उसको गैदर करने के लिए आए थे, साथ ही साथ जो सिक्योरिटी का अरेंजमेंट किया हुआ है उसको देखने के लिए आए थे। लेकिन मैं आपको बताऊं कि सिक्योरिटी का अरेंजमेंट आश्रम के बाहर है, अंदर नहीं है। तो सवा घंटे तक पुलिस की टीम, एसओजी की टीम अंदर क्या कर रही थी? क्या वो हाथरस मामले के जो नामजद आरोपी है उसकी तलाश में यहाँ आई थी या फिर किसी और शख्स की तलाश में यहाँ पर पहुंची थी या किसी से आश्रम के ही किसी सेवादार से पूछताछ करने के लिए पहुंची थी? ये तस्वीर अभी साफ नहीं हो पाई है, लेकिन इतना जरूर है कि पुलिस जो है सवा घंटे तक अंदर रही और छानबीन करती रही। अब क्या, किस चीज की तलाश में वो मैनपुरी के आश्रम में पहुंची थी, ये एक बड़ी बात है।